हेलो गैस वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल और गैस मैं आज आया हूँ बिजार्य इस्टेशन पर जो की वहाँ खूरत सभी स्टेशन है डिश्टिक बरेली का एंड गैस आपको मैं इस खिलिप में सारी चीजें दिखांगो तो गैस फिलीज बने रहेगा मेरे चैनल में और दोस्तों हम निकल चुके हैं इस्टेशन के तरफ जो की यह बिजार्य रोड को जाने वाला सीधा ही रोड है और गाइस हम पहुंच चुके हैं बिजार्य इस्टेशन के पास है जो कि बहुत फूफ्शूरत साइस्टेशन है इसके बाद में आपको मैं दिखांगा बिजार्य इस्टेशन जो की फूफ्शूरत कितना है आप अंदर से भी अब लाइव टेकिंग भी दोस्तों अब हम इसके बाद में बिजार्य इस्टेशन में आपको यहां पर अभी सारी चीछे देखने को मिलेंगे कि इतना खूफ्शूरत है अंदर से इस्टेशन गाइस छी इस लिश्ट ओफ्शूरत इस्टेशन है अब देखकर ही आपको लगता होगा एंद आपका भी दिल करेगा कि आप एक बार यहां पर जरूर हो और साथ ही साथ यहां पर एक ओबर ब्रिज भी बनाया गया है जिससे कि जात्तियों को पैसंजर को आने जाने में को दिक्कत ना हो वह पट्रियों को गाइस फैनली पहुंच चुके हैं बिजोर्या इस्टेशन जो कि बहुत खूबसूरत बहुत बड़ा इस्टेशन है और आगे एक बहुत बड़ा इस्टेशन है जो कि आपको नेश्ट वीडियो में शायद आपको देखने को भी मिल जाएगा सो आप बने रहे गाएंड गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजी का मेरे चैनल को और गाइस यहां पर काफी यहां पर बहुत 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 दूर से लोग घुमने के लिए आते हैं विकाज इस साइड में एक पुल है जो कि इस वीडियो में में तो आपको नहीं दिखा पा रहा हूं बट आई होप कि आपको नेश्ट वीडियो में बो पुल भी देखने को मिलेगा और बहुत व्हा वा इच्ट में हो 좀 को किरेट करने के लिए अपने संरी और लिए कैजसे देखिये का खुबशूरा सा नजार highly सफर करने के लिए यहां पर वेट कर रहे हैं बहुत सारे लोग है भी जम हो रखी है वेट कर रहे हैं ट्रेन का कि ट्रेन्थ आया और अपने-पनी इस्थान पर आपनी जगह उपर पहुंचे ऑफ पाइनली ट्रेन भिया चुकी है मैं अ यहीं वो इस्टेशन है जो कि बरेली डिश्टिक के लिए जाती है सिदे एंड जो कि बहुत खूबसूरत सा एंड बड़ी लाइन है यहाँ पर यह जो एरिया है वो है पिल्भीद के लिए जो कि फिल्भी डिष्टिक के लिए ट्रेशा धीर बहुत- खुब्सुरस आ इस्टेशन है बहुत प्यारी सी जगह है बहुत सुकून मिलता है यह पर हाया पर मैंने आपको बताया कि मैं आज आपको दिखाऊंगा डिस्टिक बरेली का सबसे बड़ा इस्टेशन सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को शेर करिएगा